Hello again, welcome to my channel. आज आ गया है यूपी Aayush यूजी counselling 2022 का द्वितीय चक्र का शेड्यूल। इस बार भी शेड्यूल एक अखबार की कटिंग के माध्यम से ही आया है और पहली राउंड का भी एक अखबार की कटिंग के माध्यम से ही आया था। हम बात करते हैं <clears throat> उनतीस तारीख को ये शेड्यूल release हुआ है। B M S, B U M S, B H M S की counselling के हेतु ये release है। बात करते हैं ऑनलाइन पंजीकरण एवं धरोहर राशि जमा करने की तिथि। इसका तिथि है छः दो दो हज़ार तेईस से लेकर के और आठ दो दो हज़ार तेईस, मतलब जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन और धरोहर राशि जमा की थी उन्हें रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, धरोहर राशि जमा करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें केवल चॉइस फिलिंग करनी है। जिन्होंने फर्स्ट राउंड में कॉलेज किसी कारणवश उनके उन्हें कॉलेज नहीं उठा पाया था या मिला नहीं था, जो भी हुआ था, तो उन्हें केवल रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, ना धरोहर राशि जमा करनी है, केवल चॉइस फिलिंग करनी है बस। और जो फ्रेश स्टूडेंट है जिन्होंने ना रजिस्ट्रेशन किया है ना धरोहर राशि जमा की है, वो लोग रजिस्ट्रेशन धरोहर राशि दोनों करना पड़ेगा। स्टेट मेरिट लिस्ट का प्रकाशन आपको हो जाएगा नौ दो दो हज़ार तेईस को हो जाएगा साढ़े पाँच बजे तक, है ना। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग का, ऑनलाइन चॉइस फिलिंग का है दस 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 दो दो हज़ार तेईस, मतलब दस फरवरी को उन्हें चॉइस फिलिंग करनी है और ग्यारह फरवरी तक चलेगा ये, दस से ग्यारह दो दिन चॉइस फिलिंग चलेगी। आप यहाँ चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। फर्स्ट राउंड वाले भी ध्यान रखें, जिन्होंने अभी कॉलेज कोई नहीं मिला है, मिला है वो केवल दस तारीख को चॉइस फिलिंग करेंगे, ग्यारह तारीख को चॉइस फिलिंग करेंगे। फ्रेश वाले हैं वो अपना शुरू से पूरा प्रोसीजर करेंगे। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग का डेट हो गया। सीट आवंटन सूची का प्रकाशन बारह दो दो हज़ार तेईस साढ़े पाँच बजे तक हो जाएगा। नोडल सेंटर भूलेख सत्यापन की तिथि, अब इस बार तो भूलेख की सत्यापन की तिथि भी दे दी गई है, तेरह तारीख और चौदह तारीख को भू सत्यापन भूलेख सत्यापन होंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा ऑफलाइन। उसके बाद आवंटन डाउनलोड पर, मतलब आपका जो अलॉटमेंट लेटर है वो आपको डाउनलोड करना होगा सोलह तारीख को। आवंटन मतलब अलॉटमेंट लेटर आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपग्रेडेशन हेतु सहमति भरने का अंतिम तिथि सत्रह दो सत्रह फरवरी को अपग्रेडेशन का फॉर्म भर सकते हैं। अपग्रेडेशन का परिणाम आपका घोषित हो जाएगा सत्रह फरवरी को दो बजे के बाद। दस बजे तक आप अपग्रेडेशन का फॉर्म भरेंगे और उसी दिन दो बजे के बाद आपको परिणाम मिल जाएगा कि आपको कॉलेज मिला या नहीं मिला। अपग्रेडेशन आवंटन पत्र डाउनलोड करने की आवंटन संस्था में प्रवेशित करने के अंतिम दिन अगले ही दिन वहाँ जाके आपको जो भी कॉलेज अलॉट हुआ है उसमें जाके रिपोर्टिंग करनी है, एडमिशन लेना है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है W W W U P Ayush counselling dot U P S D C dot G O V dot in पर। ये सब लोगों को वेबसाइट पता है।
ये नंबर भी आपको सबको पता है, पहले से आप इन सबसे परिचित हैं। यही शेड्यूल आया था जो मैंने आपको शेड्यूल बता दिया। second round में पार्टिसिपेट करने वाले बच्चे ध्यान से देखें, second round में पार्टिसिपेट अच्छे से करें, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेजों में ज़्यादा सीट बची नहीं है, प्राइवेट में अभी काफ़ी बची हुई है, सीट आप ले सकते हैं। बाकी जिन्होंने फर्स्ट राउंड में नहीं मिला था या सीट उन्होंने छोड़ी थी किसी कारणवश, उन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी नहीं कराया था, वो second round में लेना चाहते हैं, वो केवल चॉइस फिलिंग कराएंगे, उसके बाद अपनी प्रक्रिया पूरी करेंगे। धन्यवाद।